तो गाइज आज मेरे और शिनचैन के बीच में लगी है एक आरसी का रेस। अब देखते हैं कि हम दोनों में से कौन जीतता है। फिलहाल तो शिनचैन आगे जा रहा है। शिनचैन मुझे पता है तुझे जीतने की घाई है, पर थोड़ा संभल के, इस रोड पर बहुत सारी गाड़ियां आती जाती है। फ्रैंकलिन भैया आप अपना देखो, हमें उल्लू बनाने की कोशिश मत करो। अबे यार मैं तो तुम्हारे भले के लिए ही बोल रहा था। लगता है गाइज ऐसे नहीं मानेंगे, जल्दी से अपनी स्पीड बढ़ाता हूँ। चलो उसके पास तो पहुँचने आए। अरे कुछ भी कर लो, हमसे आगे नहीं जा पाओगी। अच्छा बच्चों ऐसी बात है, रुक अभी बताता हूँ। अबे नहीं, वो क्या है सामने? शिनचैन उस साइड मत जा, वहाँ पर भालू है। हाँ शिनचैन जल्दी से टर्न लो, फ्रैंकलिन भैया सही बोल रहे हैं। अरे यार ये बात तो तुम्हें मुझे पहले बतानी थी। गई भैंस पानी में। फ्रैंकलिन भैया जल्दी से भागो। अबे नहीं, अब ये क्या मुसीबत है यार। शिनचैन गड़बड़ तूने की और झेलना मुझे पड़ रहा है। एक तो मेरी वाली आरसी कार मुझे लगता है ज्यादा ही स्लो है। स्पीड बढ़ाना यार, क्या प्रॉब्लम है। शिनचैन संभल के सामने देख, वहां पर एक कुत्ता है। अरे हाँ मुझे पता है। उप्स ये क्या हो गया? अब वहां कहाँ जा रहा है, वहां तो रास्ता ही नहीं है। अरे फ्रैंकलिन भैया मुझे कुछ सूझ नहीं रहा है, मेरे गाड़ी के ब्रेक काम नहीं कर रहे। अरे तो गाड़ी कहीं ठोक दे। अरे पागल हो गए हो क्या? शिनचैन रुक जा, वहां पर खाई है। अरे यार आप लोग सारी बातें इतनी लेट क्यों बताते हो? भाई साहब बहुत ऊंचा कूद के गया है वो, ठीक तो होगा। वो रहे दोनों जन, जल्दी से जाते हैं उनके पास। शिनचैन मेरी बात सुन, तू ठीक तो है ना, तुझे कुछ हुआ तो नहीं? मैं तो बहुत ज्यादा डर गया था। अरे नहीं फ्रैंकलिन भैया, मुझे तो कुछ भी नहीं हुआ, मैं बहुत ही स्ट्रांग बच्चा हूँ। हाँ पर मुझे हुआ, बहुत जोर से लगी है। कोई बात नहीं चॉप, ठीक हो जाएगा। फ्रैंकलिन भैया जरा आपके पीछे देखो। मेरे पीछे कौन है? ओ भाई, अबे यार इसके बारे में तो मैं भूल ही गया था। अरे अभी हम लोग क्या करेंगे? अरे बाप रे ये क्या, फ्रैंकलिन तो खतरे में है। रुको मैं आ रहा हूँ, दूर हो जाओ भालू दादा। मुझे माफ करना, मुझे आपको बेहोश करना पड़ा। तुम लोग ठीक तो हो ना, कहीं चोट वोट तो नहीं आई? वो सब तो ठीक है, पर तुम हो कौन? मैंने तो तुम्हें पहली बार देखा है, और तुम्हें मेरा नाम कैसे पता? अरे क्या बात कर रहे हो फ्रैंकलिन भैया, आप इसे नहीं जानती, ये तो बहुत ही फेमस है। इसका नाम है एरन और ये एक दूसरे प्लेनेट पर रहता है जहाँ पर बहुत सारे टाइटन है। क्या बहुत सारे टाइटन? अबे ये क्या बकवास है, ये अफवाह कौन फैला रहा है? फ्रैंकलिन शिनचैन एकदम सही बोल रहा है, तुम मुझे नहीं जानते पर मैंने तुम्हारे बारे में पता किया है, क्योंकि तुम इकलौते हो जो मेरी मदद कर सकते हो। एक मिनट, कैसी मदद? दरअसल मेरे प्लेनेट से बहुत सारे टाइटन अर्थ पर आ गए हैं, जिन्हें की रोकना बहुत ज्यादा जरूरी है, वरना वो यहाँ पर भारी नुकसान पहुँचा सकते हैं। उनके टाइटन वर्जन और मिनी वर्जन दोनों ही है, और वो सारे के सारे एक बड़ी सी टाइटन के कंट्रोल में है। हमें उसे ढूंढ के उसे खत्म करना होगा और उसी के साथ हमें बाकी टाइटन्स को भी खत्म करना होगा। अबे यार पर मैं इसमें तुम्हारी मदद कैसे करूंगा? इतने बड़े बड़े टाइटन को मैं कैसे मार सकता हूँ? चिंता मत करो, मैं तुम्हें एक सूट दूंगा जिसकी मदद से तुम उन्हें हरा सकते हो। अरे फ्रैंकलिन भैया मैं तो बोलता हूँ इसकी मदद कर दो, वैसे भी इसने हमें भालू से बचाया था। हाँ वैसे तू बोल तो सही रहा है, एक एहसान तो है इसका हम पर। अच्छा ठीक है, मैं मदद करने के लिए रेडी हूँ। तो बस वहीं पर खड़े रहो, मैं तुम्हें सूट देता हूँ। पता नहीं गाइस कौन सा सूट मिलेगा।
ओ भाई, अबे यार मैं तो बिल्कुल तुम्हारे जैसा लग रहा हूँ, बस मेरे पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा सामान है। अब बताओ मुझे क्या करना है। मैं तुम्हें पहले टाइटन की लोकेशन देता हूँ, जो भी करना संभल कर करना, वो लोग बहुत ही खतरनाक होते हैं। अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया, अपना ध्यान रखना। अच्छा ठीक है शिनचैन, तुम लोग घर पर चले जाना, मैं फटाफट काम निपटा के आता हूँ। चलो गाइस चलते हैं। तो गाइस एरन ने जो पहली लोकेशन दी थी ना, वो तो यही की है, पर यहाँ पर तो स्कूल है ना। ओ भाई साहब गाइस जरा यहाँ तो देखो, इस जगह पर तो मिनी टाइटन्स ने कब्जा कर लिया है। देखो गाइस अगर ये मिनी टाइटन्स यहाँ पर है तो इनका जो टाइटन वर्जन है वो भी यहीं पर होना चाहिए, पर उसे खत्म करने से पहले इन्हें खत्म करना होगा। चलो देखते हैं मेरे पास कोई हथियार है या नहीं। अपनी गन से ही काम चलाना पड़ेगा। दूर हटो, मेरे पास मत आओ। अबे यार ये तो बहुत ही ज्यादा डरावने और कितने अजीब लग रहे हैं, इनसे थोड़ा दूर ही रहना पड़ेगा। ये देखो गर्मी वाला स्टेप करते हुए आ रहे। तुम्हारी तो मैं, ये लो, ये डुअल गन भी कमाल की चीज है, पर यहाँ पर ज्यादा काम नहीं आ रही है क्योंकि इन्हें तो कुछ हो ही नहीं रहा है। अबे नहीं दूर हट। ओ भाई आउच। नहीं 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 नहीं, इनके हत्थे नहीं चढ़ना है। ऐसे तो गाइस मैं इन्हें खत्म नहीं कर पाऊंगा भाई साहब। अबे छोड़, दूर हटो दूर हटो दूर हटो दूर हटो सारे के सारे। हाँ मुझे पता है मैं अच्छा दिखता हूँ, पर इतना ज्यादा भी अट्रैक्टिव नहीं हूँ। फटाफट इनसे दूर जाते हैं गाइस, कुछ तो सोचना पड़ेगा। इन गन्स की मदद से तो मैं इन्हें नहीं हरा पाऊंगा। जल्दी से चेक करता हूँ मेरे पास कुछ और है या नहीं। ओ भाई साहब एक जेट पैक, और इस पर तो मशीन गन भी लगी हुई है। अब आएगा ना असली मजा। बहुत परेशान कर लिया इन लोगों ने। आओ आओ, अब मरोगे सारे के सारे, अब तो एक भी नहीं बचेगा इनमें से। काफी कमाल की गन है यार, सारे के सारे ढेर हो गए। ओहो एक दो और बचे, कोई बात नहीं, ये भी निपट जाएंगे। और कोई है तो आओ सामने। मुझे लगता है गाइज काम हो चुका है अपना। एक मिनट, ऐसा लग रहा है कोई बच्चा रो रहा है। कोई नहीं, कई सारे बच्चे रो रहे हैं। आवाज तो इसी साइड से आ रही है। अब यार जल्दी जल्दी जाना पड़ेगा, ऐसा लग रहा है वो खतरे में। हम लोग एकदम सही जगह पर जा रहे हैं। यहाँ से आवाज और भी ज्यादा तेज हो गई है। ओ भाई साहब, तो गाइज ये रहा उनका टाइटन वर्जन, और ये तो बस की ऐसी की तैसी कर रहा है। अब खतरे की बात ये है कि उस बस में बहुत सारे बच्चे हैं। मुझे कैसे भी करके उसका ध्यान भटकाना होगा। एक काम करता हूँ, अपनी मशीन गन से फायर करता हूँ। चलो जल्दी से शुरू करते हैं गाइस फायरिंग। दूर हट उस बस से। अबे यार ये क्या मुसीबत है, ये तो उस बस को छोड़ने को तैयार ही नहीं है। देख देख देख, इस तरफ देख। अबे नहीं गाइस, वो तो बस लेके भाग रही है। ओ भाई साहब देखा कितनी बड़ी जंप खाई उसने। रुक जा यार, उस बस को लेके कहां पर जा रही है, उसमें बहुत सारे बच्चे हैं। गाइस हमें कैसे भी करके उसे रोकना होगा, बच्चों की जान खतरे में। एक तो ये बहुत तेज भाग रही है, वो तो होना ही था, इसके पैर कितने बड़े बड़े हैं। मैं अपने जेट पैक से भी उसके पास नहीं जा पा रहा हूँ। चलो चलो थोड़ा नजदीक पहुंचा, फटाफट से निशाना लगाते हैं। अबे यार ये कुछ ज्यादा ही हिल रही है, यहाँ से वहां, वहां से यहाँ। अबे पहाड़ पर क्या है? ओ सिर्फ हमें चकमा देना था।
ये तो कहीं पर भी आड़ी टेढ़ी भागती है। चलो कम से कम फिर से रोड पर तो आई। अबे रुक जाओ यार, और कितना भगाओगी। गाइस हम लोग नजदीक पहुंच चुके हैं, यहाँ से निशाना लगाओ तो शायद उसे लग सके। सच्ची बोलूं तो इस पर गोलियों का कोई असर ही नहीं हो रहा है। मिनी वर्जन तक तो ठीक था, टाइटन पर कुछ काम नहीं कर रहा है। ये देखो, ये देखो, इसने तो रास्ता ही बदल दिया। अबे नहीं गाइस, ये तो पहाड़ों के साइड जा रही है। तेरी तो जाती कहाँ पर है, रुक। ओ चलो थोड़ी थोड़ी से लग रही है, भले गुदगुदी हो रही हो। इसके पैरों पर मार के देखता हूँ, शायद भागना बंद कर दे। कोई फर्क नहीं पड़ा गाइस, ये तो ऊपर की तरफ जाए जा रही है। मैं भी देखता हूँ कहाँ तक भागेगी। ओ अबे नहीं, इसने तो बहुत बड़ी जंप मार ली। ये क्या मुसीबत है यार। देखो गई तो इसी साइड थी, बस ज्यादा दूर नहीं निकल गई हो। ओ टाइटन का तो पता नहीं, पर स्कूल बस ये रही और अंदर सारे बच्चे भी सेफ है।
अरे भैया आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारी जान बचा ली।
अरे नहीं नहीं कोई बात नहीं, तुम लोग बस जल्दी से बस से बाहर निकलो और भागो यहाँ से।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
चलो गाइस बच्चे तो निकल गए बस से, पर वो टाइटन कहाँ गायब हो गई? कहीं छुप भी नहीं सकती, वो है भी कितनी बड़ी, कहीं पहाड़ों के बीच में तो नहीं चली गई है। उसे ढूंढने से पहले अपने पीठ से ये बोझा उतारू। देखो मुझे पता है तुम यही कहीं पर हो, मेरे सामने आ जाओ। एक मिनट, ये आवाज, ओ भाई साहब गाइस ये रही। मैं तो इसके पैरों के जितना भी नहीं हूँ, मतलब के एड़ी के जितना। फटाफट से मारने की ट्राई करते, तेरी तो मैं ये ले, कुछ फर्क नहीं पड़ा। एक और बार और ये खा। हो भाई साहब, एक और बार और ये ले। अबे नहीं, मैं इसके हाथ चढ़ गया। आउच आउच यार, बार बार क्या, बार बार क्या है। हाँ नहीं तो गाइस, ओहो ओहो, जरा शूट करे फटाफट। ये सूट है तो कमाल का, इसके अंदर बहुत सारे हथियार है। अबे नहीं, ये क्या कर रही हो? कोई बात नहीं गाइस, कोई बात नहीं, इतने जल्दी तो हार मानेंगे नहीं। ये देखो ये आ गई, अब दिखाते इसे अपना जलवा। और ये ढेर, ओ भाई साहब जरा देखो तो सही, इसे मारने के हमें मिले हैं पूरे $1,00,000। जल्दी से खोलते हैं मार्केट, देखते हैं $1,00,000 में कौन सा सूट है। और ये बाय, इस बार हम लोग काफी अलग लग रहे हैं, मतलब कि हम भी एक टाइटन बन गए पर मिनी वर्जन। बस एक चीज समझ नहीं आ रही, इसका सर इतना ऊपर की तरफ क्यों है? अब किसका फोन आ रहा है? ये तो मिलिट्री बेस के हेडक्वार्टर से है। हाँ बोलिए सर। फ्रैंकलिन मेरी बात सुनो, एक बहुत बड़ी मुसीबत आ गई है। हमें एक टाइटन के बारे में पता चला है जो कि एक आइलैंड पर है। तुम्हें कैसे भी करके उसे हराना होगा। अच्छा ठीक है सर, आप मुझे उसकी लोकेशन भेज दो। जो भी करना संभल कर करना। ओके तो गाइस सर ने जो लोकेशन दी थी, मतलब कि जिस आइलैंड की लोकेशन दी थी वो यही है। अब बस हमें उस टाइटन को ढूंढना है। कब से यहाँ से वहाँ भटक रहा हूँ पर वो टाइटन कहीं दिखाई नहीं दे रहा। अब जल्दी से जाके उस साइड भी देख ही लेता हूँ। एक मिनट, यहाँ से बहुत ही अजीबोगरीब आवाज आ रही है। ओ भाई साहब गाइस वो रहा टाइटन, जरा देखो तो सही कितना बड़ा है यार। पर वो वहां पर कर क्या रहा है? छोड़ो हमें क्या, हमें तो उसे हराने का काम करना है। जल्दी से नीचे जाते हैं। हो गाइस चलो, इसमें पैराशूट था, आराम से लैंडिंग करनी है हमें। हो गया भाई साहब, चलो कोई बात नहीं। एक मिनट गाइस, ये किसी तो बड़ी चीज को खा रहा है।
पर ये इस आइलैंड पर कर क्या रहा है, बस वही चीज समझ नहीं आई। ओ भाई साहब एक मिनट गाइस, इतने सारे अंडे। अब मैं समझा ये टाइटन इस आइलैंड पर क्यों आया है। ये अपने अंडों की रक्षा कर रहा है ताकि और टाइटन पैदा कर सके। अब मैं इनका क्या करूंगा। ओ भाई गए, लग गई। गाइस यार ये सारे अंडे तो क्रैक हो रहे हैं, हम लोग बहुत बड़ी मुसीबत में फंसने वाले हैं। इन अंडों में से तो उस टाइटन के मिनी वर्जन निकले। अगर इन्होंने रोना स्टार्ट कर दिया तो उस टाइटन को पता चल जाएगा। इससे पहले उसे पता चले मैं इन सबको निपटा देता हूँ। फटाफट हाथ चलाते, तेरी तो मैं ये ले ये ले। वैसे भी गाइस ये लोग बड़े होकर बहुत ज्यादा खतरनाक साबित हो सकते हैं। इससे अच्छा जब तक ये लोग छोटे हैं तभी इन्हें निपटा देते हैं। चलो थोड़े बहुत बाकी है, तेरी तो मैं ये ले और ये खा। अब गाइस इसकी बारी है और ये भी गया। हाँ चलो। अबे यार इतने छोटे छोटे फिर भी इतनी बड़ी जंप मार रहे, तेरी तो मैं ये ले। हाँ चलो फाइनली गाइस इन सबको निपटा दिया है। अब बारी है उस बड़े टाइटन की। लगता है उसने हमें देख लिया उसके बच्चों को मारते हुए। गाइस ये तो हमारी तरफ आ रहा है, जल्दी जल्दी भागो। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं इसे मारने आया था तो मैं इससे डर क्यों रहा हूँ। शायद इसलिए क्योंकि तब तक ये गुस्से में नहीं था, अब ये बहुत ज्यादा गुस्से में। वहां पर एक जेट्स की पड़ी है, ये हमारी यहाँ से निकलने में मदद करेगी। बैठो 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 फटाफट चालू हो जाए यार। एक मिनट गाइस, अभी तो वो हमारा पीछा कर रहा था पर ये रुक क्यों गया? अबे यार इसने गोल घूमना क्यों शुरू कर दिया? ये तो अपनी स्पीड बढ़ा रहा है। अबे हेलीकॉप्टर बन जाएगा क्या? शायद गाइस ये ऐसा करके उड़ना ही चाहता है। भागो फटाफट, इसे पता चल गया कि मैं भागने वाला था। जरा उसे देखो तो सही, मुझे तो देख के डर लग रहा है। ऐसी चीज मैंने पहली बार देखी है। देखो मुझे एरन को पूछना पड़ेगा कि इसे कैसे हरा सकता हूँ मैं। जल्दी से फोन करता हूँ। हाँ बोलो फ्रैंकलिन। एरन मुझे जल्दी से एक बात बता, मेरा पीछा एक टाइटन कर रहा है, उसकी टांगे फैली हुई है और आगे से आधी बॉडी कटी हुई है और आधा मुंह भी, और फिलहाल वो अपनी टांगों को गोल घुमा के हवा में उड़ के मेरा पीछा कर रहा है। उसे मैं कैसे हरा सकता हूँ? तुम्हें सबसे पहले उसे जमीन पर लाना होगा, उसके बाद उसके पीछे से उसकी पीठ के ऊपर वाले पोर्शन पर अटैक करना, वो उसका वीक पॉइंट है। अच्छा ठीक है, तेरा बहुत बहुत शुक्रिया। चलो गाइज उसका वीक पॉइंट तो पता चला, फटाफट यहाँ से दूर जाना होगा, वरना अगर इसके हाथ में चढ़ गए या फिर इसका एक भी पैर लगा हमें घूम के तो बहुत जोर का झटका लगेगा। क्या ही खतरनाक मुसीबत है यार। जेट स्की को थोड़ी और स्पीड करता हूँ। अब नहीं, ये तो मेरे आगे ही आ गया है। भागो भागो भागो। ऐसा लग रहा है कि ये वाले मिशन मुझे हाथ में लेने ही नहीं चाहिए थे। देखो गाइस वो हमारे नजदीक आता ही जा रहा है। अबे यार क्या करूँ क्या करूँ, आगे तो डैम है, वहां सामने एक रैंप भी बना हुआ है, इसकी मदद से मैं उस साइड जा सकता हूँ, पर मुझे अपनी पूरी स्पीड बढ़ानी होगी। और ये मैं चला। ओ भाई साहब गाइस शहर में तो पहुंच गए, पर बहुत जोर का गिरने वाले। नहीं नहीं, आउच।
ओ गए गए। अबे यार सर चक्कर आ रहा है मेरा तो, क्या क्या करना पड़ रहा है। आउच भाई। अबे यार ये इतने जल्दी आ गया। चलो गाइस एक चीज अच्छी है कि हमने इसे जमीन पर तो ला दिया है, पर ये तो मुझे खड़ा होने का मौका भी नहीं दे रहा। अबे सारा खून आज ही निकाल देगा क्या? नहीं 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 ओ भाई साहब, अबे छोड़ दे यार। गाइस ये तो अभी भी बहुत गुस्से में हमारी तरफ आ रहा है, इससे थोड़ा दूरी भागना होगा। इस सूट में भी तो कोई पावर होगी ना, जल्दी से चेक करता हूँ क्या है इसमें। ओ हम लोग इनविजिबल हो सकते हैं। चलो अब हमें वो ढूंढ नहीं पाएगा, इसे पता ही नहीं चल रहा है कि मैं कहाँ पर हूँ। चलो हम लोग इसके पीठ के पीछे पहुंच गए हैं, इसके ऊपर वाले पोर्शन पर अटैक करना है और ये गए। ओ गाइस कुछ तो हो रहा है। फाइनली हमने इसे मार गिराया भाई साहब। और जरा देखो तो सही, इसे मारने के हमें मिले हैं पूरे $1 मिलियन। ये खोला मार्केट और ये रहा $1 मिलियन वाला सूट। भाई साहब जरा मुझे देखो तो सही, अपने तो डोले शोले निकल आए। अबे यार ये फोन वाइब्रेट क्यों कर रहा है? ये कैसा मैसेज है? लॉस सेंटोस में होने वाली है एक रैंप रेस और जीतने वाले को भारी भरकम इनाम। भाई साहब गाइस मजा आ जाएगा। इसमें लोकेशन भी दी है तो बिना किसी देरी के वहां पर पहुंचते हैं, क्योंकि अगर हम लोग जीत गए तो सूट को बदलने के लिए पैसे भी मिल जाएंगे। अब फटाफट पहुंचते सीधा वहां पर। देखो लोकेशन तो यहीं पर आके खत्म हो गई, पर यहाँ तो एलिवेटर के सिवा कुछ दिख ही नहीं रहा। मुझे लगता है यही हमें वहां तक पहुंचाएगा। चलो चलते हैं जल्दी से अंदर। हम लोग एकदम सही थे। एक मिनट, हाँ जी क्या इसने भी इसमें पार्ट लिया है?
हाँ, तुम एकदम सही समझ रहे हो। अगर तुम भी यहाँ पर रेस करने आए हो तो यही तुम्हारी ओपोनेंट है।
तुमने एकदम सही सुना, मैं ही तुम्हारे साथ रेस करूंगी और तुम्हें हराऊंगी भी।
अबे यार खुद के दोस्तों के साथ ही करना पड़ रहा है। कोई बात नहीं गाइस, अब रेस तो रेस होती है, इसे हरा ही देंगे। चलो गाइस रेस बस शुरू होने ही वाली है। 3 2 1 और ये हम लोग चले। हम तो स्टार्टिंग में ही आगे निकल गए। कर ले कर ले, जितना ट्राई करना है कर ले। ओ भाई साहब यहाँ पर एक पतली सी डंडी है गाइस, इसके ऊपर से आराम से होते हुए जाना होगा, क्योंकि नीचे तो बहुत ही भयंकर माहौल है। देख रहे हो कितना ऊंचाई पे हम लोग। अबे यार अलग ही डर लगता है मुझे, पता नहीं आगे रास्ता होगा या नहीं। अच्छा हुआ मैं ज्यादा स्पीड में नहीं था, वरना सीधा नीचे ही जाता। वैसे ये कहाँ पर रह गई? वो रही। अब आगे कोई तो चीज है जो बहुत भयंकर तरीके से घूम तो रही है और बीच में इसके खड्डा है। चलो चलो सही मौका है। अबे यार ये तो थोड़ा डरावना है। चलो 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 चलो, बस टाइमिंग सही होनी चाहिए, बाकी का तो मैं संभाल लूंगा। अब ये ट्रेन की पटरियां भी डाल दी है, अब जाके मिला है चौड़ा रास्ता और ये फिर से नैरो हो गया। कोई बात नहीं गाइस, कोई बात नहीं। इतनी बड़ी बड़ी जूस की बोतल्स, ये देखो ये पास में आ गई यार, ये तो मैंने ध्यान ही नहीं दिया। आसपास की चीजों पे नजर मार रहा हूँ मैं। कुछ भी हो जाए हमारे पास मौका है तो हम इसे आगे जाने देंगे ही नहीं, वरना तो इतनी मेहनत का कोई मतलब ही नहीं निकलेगा। चलो चलो इन ट्रेन की पटरियों से सीधा हमें जाना है उस पर, प्लीज पहुंच जाओ। और पहुंच गए भाई साहब। अब गाइस बढ़ाते अपनी स्पीड को और ये मैं चला।
प्लीज प्लीज पहुंच जाना। हाँ चलो गिरे नहीं। अबे नहीं, ये क्या है, मुझे तो लगा था रेस खत्म हो गई है, पर यहाँ तो ऐसा लग रहा है कि शुरुआत हुई है। बच गए भाई साहब। लगता है हंजी बीच में कहीं गिर गई है। अब पता नहीं हंजी है, हंजी है, हंजी है, क्या है क्या वो। यार आराम से आराम से, वो रही गाइस, अभी भी हमारे पीछे ही है और आगे जानी भी नहीं चाहिए वरना तकलीफ हो जाएगी। यहाँ से मैं अपनी मंजिल देख सकता हूँ, हम लोग काफी नजदीक आ चुके हैं। ओ भाई, यहाँ पूरा गेम स्पीड का था। और ये इतनी सारी बॉलिंग वाली बॉल्स, ओ आगे स्ट्राइकर भी लगे हुए हैं। इनको स्ट्राइकर ही बोलते हैं कि क्या बोलते हैं मुझे आइडिया नहीं है। इनके बीच से होते हुए, ओ भाई साहब क्या स्पीड में गई है वो। नहीं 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 नहीं, इतनी आसानी से आगे जाने नहीं दूंगा तेरी तो, रुक। ओ गाइस ये क्या, उसने तो मौके का फायदा उठा लिया है। देख रहे हो क्या रपा रपा आगे जा रही है यार, ये गलत बात है, पूरी मेहनत का कचरा कर दिया। कहाँ तक जाएगी मैं भी देखता हूँ तेरी तो। चलो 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 गाइस, मौका मिल गया है। ओ अबे यार, ये तो जंप मार मार के जा रही है, ये तो चीटिंग है। ओ तेरी की, रास्ता काफी कम बचा है और मैं आगे ही नहीं जा पा रहा हूँ। क्या मुसीबत हो गई है यार एंड टाइम पर, ये मेरे साथ ही क्यों होता है। अब ये बाइक जितनी स्पीड भाग सकती है ना, मुझे उतना स्पीड भगाना होगा इसको। और ये मैं चला। गाइस यार क्या बात है, हम लोग उससे आगे निकल गए। बस थोड़ा सा बाकी है, थोड़ा सा, और उसी के साथ हम जीत चुके हैं। बेचारी पूरी कोशिश की उसने, पर लास्ट में बाजी मार ली हम लोगों ने। और भाई साहब इसके बदले मुझे मिले हैं पूरे $5 मिलियन। अब जल्दी से देखते हैं इसमें कौन सा सूट आता है। ये खोला मार्केट और ये बाय। अब जाके हम लोग बने हैं एक टाइटन। अब चलते यहाँ से।
फ्रैंकलिन मेरी बात सुनो, मुझे 20 टाइटन की लोकेशन मिल चुकी है, तुम जल्दी से वहां पर पहुंचो, मैं तुम्हें लोकेशन भेज रहा हूँ।
अच्छा ठीक है भाई, चलो गाइस चलते सीधा उस लोकेशन पर। फाइनली यहाँ पर हम लोग पहुंच ही गए। अब पता नहीं वो कहाँ पर होगा। ये रहा गाइस, ये तो पूरे पहाड़ की चोटी पर ही खड़ा है। कोई बात नहीं, यहाँ से गिराने का काम हमारा।
ये भी बोलो जुबा केसरी वाला है क्या, ऐसे क्यों बात कर रहा है?
देखो गाइस ये क्या बकरा है, मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। मुझे बस एक ही चीज पता है कि हमें इसे हराना है।
देख भाई, तुझे लड़ना है तो लड़, पर मुझसे बात मत कर क्योंकि मेरे पल्ले कुछ नहीं पड़ रहा।
ओ भाई साहब, अबे यार बात नहीं करने का मतलब हाथ उठाने का। ये देखो फिर से आ रहा है, इसको क्या अपन कमजोर लगते हैं? अब तो मैं भी एक टाइटन हूँ। मैं नीचे गिर रहा हूँ, कोई बात नहीं, फिर से हम लोग ऊपर उठेंगे। अबे यार तेरी तो ये ले। देखो एक तो इस पहाड़ पर मुझे लड़ने हो नहीं रहा है, क्या करूँ कैसे करूँ कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। इसे मारने जाता तो फिसल के नीचे गिर जाता हूँ। मुझे इसे अपने पीछे नीचे लेकर जाना होगा। चलो गाइस इसे अपने पीछे भगा के नीचे लेके जाते हैं। आजा आजा बच्चू आजा। अब यहाँ हम लोग अपना जादू दिखा सकते हैं इसे। जल्दी आ यार, कितना टाइम लगाएगा। गाइस वो नजदीक पहुंच चुका है। ओह अबे इसने तो सीधा जंप ही मार लिया। तेरी तो ये ले, क्या पछाड़ा है। और यहाँ पर एक टैंकर था शायद पेट्रोल वाला, वो भी फूट गया है। आजा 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 आजा, तू तो गया बेटे। ओह और मुझे लगता है गाइस हमने इसकी पुंगी बजा दी है। ये खाली वहां ऊपर ही स्ट्रॉन्ग था। अबे यार ये किस चीज की आवाज आ रही है? ऐसा लग रहा है जोर जोर से धमाके हो रहे हैं। ओ भाई साहब इतने सारे मीटियोर,
जरा यहाँ देखो।
अबे यार गाइस ये तो सबसे बड़ा वाला टाइटन लग रहा है। चलो मुझे इसकी तलाश थी, ये आखिरी है, उसके बाद हमें बस एक जन को ही मारना होगा।
अगर तुम्हें ऐसा लगता है तो तुम बहुत गलत हो, क्योंकि ये तो बस एक शुरुआत है।
अबे नहीं, मुझे इतना अजीब सा क्यों लग रहा है? ऐसा लग रहा है मेरा शरीर सिकुड़ रहा है, सब कुछ कंप्रेस मोड में जा रहा है क्या भाई यार? नहीं, अबे नहीं, हम तो फिर से नॉर्मल हो गए। देखो गाइस मुझे नहीं पता कि इस टाइटन का नाम क्या है, आप लोग मुझे कमेंट में बता देना। और फिलहाल मैं इसको नहीं हरा सकता, मुझे यहाँ से भागना होगा। फटाफट निकलते हैं यहाँ से, वरना अपनी जान को खतरा है। तो अगर आपको इसका पार्ट 2 चाहिए तो जल्दी से कमेंट करो, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। उसी के साथ हमें फॉलो कर लेना, Instagram पर आईडी स्क्रीन पर आ रही होगी या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद।